Hello friends, welcome to Take If In YouTube channel तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपना HDFC बैंक का credit card कैसे online अपग्रेड कर सकते हैं अगर हमें अपने HDFC बैंक का credit card अपग्रेड करना और हम चाहते हैं कि ये process हम online ही कर लें हमें branch visit करने के ज़रूरत ना पड़े तो ये हम कैसे कर सकते हैं इसके लिए हमें visit करना पड़ेगा HDFC बैंक की website पे ये थोड़ा lengthy process था तो मैंने इसको जो है थोड़ा short कर दिया है ये आप page देख रहे हैं तो इस page पे आप directly visit कर सकते हैं मैं इसका link आप लोगों को नीचे description में दिया दूँँगा और वैसे जो लोग चाहते हैं कि लेंदी प्रोसेस से गुज़रे तो पहले उनको यहाँ पे आना पड़ेगा personal HDFC बैंक की website पे आपको सबसे पहले आना है HDFCbank.com उसके बाद यहाँ पे personal पे यह है ही फिर आपको आना है pay फिर उसके बाद आपको आना है credit cards मैं help कर रहा हूँ ताकि जिन लोगों दिक्कत हो वो जो इस दिक्कत से बस सके जैसे कि अगर मैं जो link नीचे description में दे रहा हूँ अगर कभी को वो link काम ना करे तो इसलिए मैं यह आपकी help कर रहा हूँ एक तरह से समझ दीजिए कि आपको एक एक process समझा रहा हूँ तो personal में आए, pay में आए, credit cards में आए तो आपको यहाँ पे इधर side में देखने को मिलेगा services for existing credit card customers तो इसमें आपको यह option देखने को मिल रहा है upgrade credit card तो इसमें आपको click करना है तो आप इसी page पे visit करेंगे जिस page पे मैं already था और चाहे तो आप directly आप गूगल पे search करेंगे तो आपको यह वाला जो पहला वाला option मिलता है search result upgrade credit card online HDFC bank इसपर आपको click कर देना है उसके बाद यहाँ पे आपको आना है देखिए only select pre-approved customers are eligible for credit card upgrade देखिए कुछ select customer कोई pre-approved credit card upgrade का offer देखने को मिलता है सभी customer के लिए offer नहीं होता है याद रखिएगा upgrade का क्या मतलब होता है कि एक card से आप दूसरे card पे चले जाते हैं मतलब कि आपके पास कोई entry level credit card है तो आप जो है upgrade करके दूसरे card पे चले जाते हैं और इसके लिए कोई hidden charge और additional charge और नहीं है कोई भी नया charge नहीं है तो आप free में अगर आप eligible होंगे तो अपना card एक entry level credit card से उससे better credit उससे ऊपर वाले credit card में जो है upgrade कर जाएंगे इससे limit भी enhance हो जाती है तो आएए यहाँ पर हमें click here तो इस पर हम click करते हैं तो सबसे पहले हमें अपना registered mobile number इंटर करना होता है और हमें यहाँ पर हम क्या करते हैं कि अपना mobile number इंटर करते हैं रेजिस्टर मोबाइल नमबर इंटर करने के बाद हमें यहाँ पर last four digits जो हमारे credit card का है वो इंटर करना होता है उसके बाद हमें get OTP पर click कर देना होता है थोड़ा सा हमें आपर wait करना होता है हमारे registered mobile number जो हमने आप इंटर किया तो उस पर OTP आता है वो OTP हमें आप इंटर करना होता है तो चलिए यह OTP इंटर कर लेते हैं तो OTP हमने इंटर कर लिया उसके बाद identify yourself जो हमें click कर देना होता है अब अगर हमारे लिए offer available रहेगा तो यहाँ पर दिख जाएगा कि हम किस-किस credit card में upgrade कर सकते हैं अगर offer नहीं होगा तो भी हमें पता लग जाएगा तो जैसा कि आप देख सकते हैं है you are already have our best credit card with the best in class privileges would you like to check latest 5000 प्लस offers available explore ना तो इनके कहने के मताबिक इनके कहने के according जो मेरे पास HDFC bank का credit card है वो best credit card है best in class privileges है इसमें और मुझे जो है upgrade का यहाँ पर offer नहीं देखने को मिला तो मेरे credit card है बहुत सारे offers हैं उनको export करने के लिए आप मुझे click करना होगा तो अगर आपको offer होगा अगर आपके पास कोई best credit credit card नहीं होगा वाज़े तो best credit card नहीं है लेकिन हा मुझे offer नहीं है अभी कुछ ही time हुआ है ये credit card यूज करते हुए तो अभी तो मेरे ख्यास से मैं इसको upgrade नहीं कर पाऊंगा तो अगर कुछ time और पुराना होता तो शायद मुझे offer होता तो इस तरह से आप भी अपना offer चे मेरे लिए तो offer नहीं है तो आप अपना offer अगर चेक करना चाहें तो ये जो मैंने तरीका बताया है इससे आप चेक कर सकते हैं I hope कि ये वीडियो आपके लिए informative और helpful रहोगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर उसको like करीगा चैनल को subscribe नह किया हो तो subscribe भी कर ल चुक्षिंग बाइब बाइब